तो फ्रेंड्स, ये तीनों इंग्रेडिएंट्स जो है A H A, P H A और BHA हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं ये इंग्रेडिएंट्स। अगर आप इन्हें सही मात्रा में और सही तरीके से यूज़ करें, अगर आप इसे सही तरीके से यूज़ नहीं करेंगे तो ये आपकी स्किन को जो है हार्म भी कर सकते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. तो मेरा नाम है वंदना और ये है मेरा यूट्यूब चैनल। तो आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी exfoliating peel के बारे में। तो ये है Plum का green tea and 10% AHA, 5% PHA और 0.5% BHA exfoliating peel. तो इस product के बारे में आपके साथ मैं डिटेल में जानकारी शेयर करूंगी। तो इस product का टेक्सचर कैसा है, पैकेजिंग के बारे में पहले मैं आपके साथ इसके बारे में बात करूंगी, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इस product के क्या बेनिफिट्स हैं, कि आपको अप्लाई किस तरह से करना है, कितनी क्वांटिटी में इसे अप्लाई करना है और किस टाइम इसे आपको अप्लाई करना है, उसके बारे में भी आपको मैं डिटेल में जानकारी दूंगी। और इसे अप्लाई करने के बाद आपको किन बातों का ध्यान रखना है, कुछ बातें ऐसी हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिनका आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। अगर आप उन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो आपकी स्किन पे ये हार्म भी कर सकता है। तो ये सारी बातें जो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, अगर आपने कभी अपनी स्किन पे जो exfoliating peel पहले कभी यूज़ नहीं किया है और अब आप यूज़ करना चाहते हैं तो ये जो product है beginners के लिए बहुत ही अच्छा है। तो आप इस product से स्टार्टिंग कर सकते हैं। आज का वीडियो जो है बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे channel को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको मेरी न्यू वीडियोस की अपडेट जो है टाइम से मिलती रहे। तो चलिए फिर वीडियो को बिना किसी देरी के फटाफट शुरू करते हैं।
तो ये है Plum green tea and 10% AHA, 5% PHA और 0.5% BHA exfoliating peel. ये आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, रिन्यू करता है और स्किन पे ग्लो देता है। Beginner friendly product है ये, फ्रेग्रेंस फ्री है और 30 ml की क्वांटिटी आपको मिल जाती है इसमें। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं कि केमिकल एक्सफोलिएशन क्या होता है। तो फ्रेंड्स, हम अपनी स्किन को जो है दो तरीके से एक्सफोलिएट करते हैं। एक हम फिजिकली एक्सफोलिएट करते हैं और दूसरा तरीका है केमिकल एक्सफोलिएट। तो फिजिकल एक्सफोलिएट में क्या होता है कि हम स्क्रब का यूज़ करके अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करते हैं, जो कि हमारी सिर्फ अपर लेयर को ही एक्सफोलिएट करता है। पर केमिकली एक्सफोलिएशन में क्या होता है कि ये हमारी अपर लेयर और अप, हमारी डीपली स्किन को जो है अंदर से एक्सफोलिएट करता है। तो जिससे क्या होता है, हमारी स्किन में जो भी पिगमेंटेशन है, डार्क स्पॉट्स हैं, वो अच्छी तरह से रिड्यूस होते हैं और एक्सेस ऑयल की जो भी प्रॉब्लम है वो कम होती है और हमारी स्किन जो है बिल्कुल रेडिएंट दिखाई देती है और डेड सेल जो होते हैं हमारी स्किन के वो क्लियर हो जाते हैं और नए सेल हमारी स्किन पे तैयार होते हैं। तो इस product की जो है 30 ml की क्वांटिटी आपको मिल जाती है सिक्स ट्वेंटी रुपीज़ की, ये इसकी एमआरपी है। और अगर आप इसे अमेज़न से परचेज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में आपको ये मिल सकता है। तो अमेज़न पे ये आपको 400 समथिंग के अराउंड मिल जाएगा, आपको मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया गया है कि ये जो product है ऑल skin types के लिए बनाया गया है, पर आपकी अगर स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है, हाइपर सेंसिटिव है, तो इन्होंने यहाँ पे रिकमेंड किया है कि आप इस product को ना यूज़ करें। और इनका ये जो beginner friendly exfoliating peel है, इसमें इन्होंने ऐड किया है 10% Glycolic Acid, 0.5% Salicylic Acid और 5% PHA और as well as natural HAs, जैसे कि हो गया एलोवेरा रोज़। और इसमें इन्होंने 1% नाइसिनामाइड भी ऐड किया है और साथ में लिकोराइज ऐड किया है, जो कि आपके ब्लैमिशेस और डार्क स्पॉट्स के लिए बहुत अच्छी तरह से वर्क करता है। उसी के साथ इन्होंने इनमें ऐड किया है नेचुरल ड्राइव्ड एचेस भी ऐड किए हैं, जो कि हमें नेचुरली मिलते हैं शुगर केन से, ऑरेंज से, लेमन से, बेलबेरी हो गया और शुगर मैपल हो गया। और उसके बाद इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है कि इस product को आपको किस तरह से अप्लाई करना है और इसके कॉशन क्या क्या है, वो आगे मैं इस वीडियो में आपको डेमो करके दिखाऊंगी। तो काफ़ी इंग्रेडिएंट्स इस product में इन्होंने ऐड किए हैं, वो सारे इन्होंने यहाँ पे मेंशन किए हैं, तो आप यहाँ देख के पढ़ सकते हैं कि क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हैं वो। और कुछ इंग्रेडिएंट्स इन्होंने जो है वो यहाँ से निकाल दिए हैं इस product में से, वो इंग्रेडिएंट्स कौन से हैं और किस लिए इन्होंने इस product में उन इंग्रेडिएंट्स को ऐड नहीं किया है, तो उनकी वेबसाइट में जाके आप उसके बारे में चेक कर सकते हैं। तो इस product की खास बात यह है कि ये वेगन product है, क्रुएल्टी फ्री है, एनिमल ड्राइव्ड इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड नहीं किए गए हैं, नो सिंथेटिक फ्रेग्रेंस है, एसेंशियल ऑयल भी इसमें ऐड नहीं किए गए हैं। तो इस तरह की कार्डबोर्ड की पैकेजिंग में आपको ये product मिलता है और अंदर इस product के साथ आपको मिलती है एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल स्लिप, जिसको पढ़ के आप अपने आप के जो भी डाउट्स हैं आप उसको क्लियर कर सकते हैं। बहुत अच्छी तरह से इन्होंने आपके सारे डाउट्स को इस स्लिप में जो है इन्होंने मेंशन किया हुआ है। तो फ्रेंड्स चलिए जान लेते हैं कि क्या-क्या इन्होंने इस स्लिप पे मेंशन किया है। तो सबसे पहले यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि ये product किस skin type के लिए बनाया गया है। तो ये ऑल skin types के लिए बनाया गया है, पर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो इस product को ना यूज़ करें और इस product को यूज़ करने से पहले patch test ज़रूर करें। तो उसके बाद यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि A H S, B H S और पी एच एस क्या होते हैं। ए एच एस होते हैं alpha hydroxy acid, B H A होते हैं बीटा हाइड्रोक्सी एसिड्स और PHA होते हैं पॉली हाइड्रोक्सी एसिड्स। तो ये तीनों एसिड जो हैं हमारी स्किन को जो है जेंटली एक्सफोलिएट करते हैं दोनों तरीके से, हमारी स्किन को बाहर से भी एक्सफोलिएट करते हैं और डीपली भी एक्सफोलिएट करते हैं और हमारी स्किन का जो टेक्सचर है उसे इम्प्रूव करते हैं, रिड्यूस करते हैं पिगमेंटेशन को और हमारी स्किन में जो एक्सेस ऑयल है उसे भी रिड्यूस करते हैं।
तो इन सब चीज़ों को कहा जाता है केमिकल एक्सफोलिएंट्स। उसके बाद इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है कि कौन कौन से A H A, B H A और पी एच ए इन्होंने इसमें ऐड किए हैं। तो सबसे पहले इन्होंने यहाँ पे 10% Glycolic Acid ऐड ये किया है, जो कि है अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। तो ये एसिड जो है वो आपकी स्किन को जो है वो डीपली एक्सफोलिएट करता है और आपकी स्किन में जो डेड स्किन सेल्स हैं उनके रिमूव करता है और आपकी जो स्किन टोन है और टेक्सचर है स्किन का उसे इवन करता है और आपकी स्किन को ये मोर रेडिएंट बनाता है।
उसके बाद इसमें इन्होंने ऐड किया है पांच तरह के नेचुरल ए एच एस जो कि हमें पांच तरह के फ्रूट से मिलते हैं, जैसे कि हो गया sugar cane, orange, lemon, bilberry and sugar maple,
जो कि हमारे न्यू सेल्स को इंक्रीज करने में हेल्प करता है और हमारी स्किन को स्मूदर बनाता है। उसके बाद इन्होंने यहाँ पे 0.5% Salicylic Acid ऐड किया है, जिसे हमें कहते हैं बीटा हाइड्रोक्सी एसिड। तो ये है हीरो इंग्रेडिएंट जो एक्नी प्रोन स्किन के लिए बहुत हेल्पफुल है और आपके जो पोर्स में एक्सेस सीबम होता है उसको भी ये कंट्रोल करता है और डर्ट और बैक्टीरिया को ये क्लीन करता है। एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं इसमें जो आपकी स्किन को काम करता है और एक्नी को बढ़ाने से कम करता है। और इसमें 5% Gluconolactone जो है ऐड किया गया है, जिसे कहते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एसिड। तो ये एसिड जो है इस प्रोडक्ट जो है को जो है Beginner Friendly बनाता है, सेंसिटिव स्किन फ्रेंडली बनाता है, स्किन को कोलेजन ब्रेकआउट से प्रोटेक्ट करता है, सन डैमेज से प्रोटेक्ट करता है। सिर्फ हमारी टॉप लेयर पे काम नहीं करता है ये, बल्कि हमारे स्किन का जो मॉइस्चर लेवल है उसे मेंटेन रखता है। तो किसी भी skin care product को यूज़ करने से पहले काफ़ी लोगों का क्वेश्चन ये रहता है कि ये प्रोडक्ट कितने दिनों के अंदर अपना रिजल्ट दिखाएगा, तो उसका आंसर भी इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है कि ये प्रोडक्ट जो है आपको 4 से 6 हफ्ते के बीच में अपना रिजल्ट दिखा देगा। डिपेंड करता है कि आपकी डाइट और लाइफस्टाइल किस तरह का है। तो मेक श्योर करें कि आप अपने आप का ध्यान ज़रूर रखें, अपनी सेहत का ध्यान रखें, अपने खान पान का ध्यान रखें। तो उसके बाद यहाँ पे पूछा गया है कि इस exfoliation peel को जो है वो आप हाइड्रोनिक एसिड के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया है कि हाँ बिल्कुल आप हाइड्रोनिक एसिड के साथ, सीरम के साथ जो है इस पील को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एक्सफोलिएशन करने के बाद हमारी स्किन जो है थोड़ी ड्राई हो जाती है। अगर आप हाइड्रोनिक एसिड यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन जो है मॉइस्चर बना रहेगा और आपकी स्किन प्लम्प रहेगी। और इसी के साथ इन्होंने हाईली रेकमेंड यहाँ पे किया है कि विटामिन सी, नाइसिनामाइड और रेटिनॉल को इस प्रोडक्ट के साथ बिल्कुल भी यूज़ ना करें। और इन सीरम्स को आप अगर यूज़ करना चाहते हैं तो इस प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले एक दिन पहले आप इन सीरम्स को यूज़ कर सकते हैं, या तो इस प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद अगले दिन इन सीरम्स को आप यूज़ कर सकते हैं। इन सीरम को सेम डे आप यूज़ ना करें।
मतलब
मतलब जब आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं, exfoliation peel को यूज़ कर रहे हैं, उसी दिन आप नाइसिनामाइड, विटामिन सी और रेटिनॉल को यूज़ ना करें, वरना ये आपकी स्किन को एक्सट्रीम में ड्राई कर सकता है।
और अगर आप प्रेग्नेंट हैं और ब्रेस्ट फीडिंग करते हैं तो भी आप इस प्रोडक्ट को यूज़ ना करें और अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर कर लें। इसके अलावा अगर आपके और कोई क्वेश्चंस हैं तो यहाँ पे इन्होंने ईमेल आईडी मेंशन की है, आप मेल करके इनसे पूछ सकते हैं और डीएम भी कर सकते हैं at the rate Plum Goodness पे। तो चलिए प्रोडक्ट की बात कर लेते हैं। तो इस तरह की ग्लास की बॉटल में आपको ये प्रोडक्ट मिलता है और इसके साथ आपको मिल जाता है ड्रॉपर, जिससे कि प्रोडक्ट निकालना बहुत आसान रहता है और अप्लाई करना भी बहुत आसान रहता है। तो इसे मैं अपने हाथों पे अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ। तो आप यहाँ पे इसका टेक्सचर दे सकते हैं, ट्रांसपेरेंट है और कंसिस्टेंसी इसकी वाटरी नहीं है, थोड़ी जेल टाइप कंसिस्टेंसी है इसकी। बहुत अच्छी तरह से आपकी स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाता है और इसमें किसी तरह की फ्रेगरेंस ऐड नहीं है, बिल्कुल फ्रेगरेंस फ्री है ये प्रोडक्ट। तो चलिए अब मैं इस प्रोडक्ट को आपको अप्लाई करके दिखा देती हूँ। तो अप्लाई करने से पहले patch test ज़रूर ले लें इस प्रोडक्ट का। तो पहले अपने आप अपने फेस को वॉश कर लें। तो मैंने यहाँ पे नॉर्मल फेस वॉश से अपना फेस जो है वॉश कर लिया है। तो अच्छी तरह से मैं अपने फेस को जो है ड्राई कर लूँगी। बिल्कुल अच्छी तरह से आप अपने फेस को टॉवल से ड्राई कर लें, बिल्कुल भी आपका फेस जो है गीला नहीं होना चाहिए। तो इस प्रोडक्ट को अप्लाई करने के बाद जो है आपको थोड़ी सी जो है टिंगलिंग सेंसेशन हो सकती है, वो नॉर्मल है। अगर आपको ज़्यादा होती है तो प्लीज़ इस प्रोडक्ट को आप अवॉइड करें, बिल्कुल भी यूज़ ना करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन पे थोड़े बहुत पिंपल हुए हैं, ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है और कुछ एरिया जो है मेरी स्किन के डार्क है। तो आपको क्या करना है कि आप ड्रॉपर को कम्प्लीटली जो है एक बार में भर लें और अपने फेस के एक तरफ इसे अप्लाई कर लें। इस तरह से आपको ड्रॉपर को कम्प्लीटली भरना है। तो इसे जिस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ उतनी ही क्वांटिटी में आपको इसे अप्लाई करना है और आपको इसे अपने आँखों के नज़दीक अप्लाई नहीं करना है, लिप्स के नज़दीक भी इसे अप्लाई ना करें। इसी तरह आप अपने फेस की दूसरी तरफ भी इसे अप्लाई कर लें। और एक ख़ास बात का ध्यान रखें, इस exfoliation peel को जो है इवनिंग में ही अप्लाई करें। रात के टाइम अप्लाई करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, दिन में इसे बिल्कुल ना अप्लाई करें। और अगर आप अगले दिन आपने कहीं बाहर जाना है तो सनस्क्रीन ज़रूर अपनी स्किन पे अप्लाई करें, बिना सनस्क्रीन के प्लीज़ बाहर ना जाएं, क्योंकि ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा सेंसिटिव कर देता है और जिससे कि सन की रेज से जो है आपकी स्किन को डैमेज हो सकता है। अपने फोरहेड पे भी इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर लें और अपनी नेक पे भी इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इस exfoliation peel को आप वीक में एक बार यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में यूज़ करना चाहते हैं तो वीक में दो बार इसे यूज़ कर सकते हैं, इससे ज़्यादा इसे यूज़ ना करें क्योंकि ये आपकी स्किन को जो है एक्सट्रीम ड्राई कर सकता है, जिससे आपकी स्किन डैमेज हो जाएगी। तो मैंने इस प्रोडक्ट को जो है अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है, नेक पे भी अप्लाई कर लिया है। अब 10 मिनट तक इस प्रोडक्ट को आप अपने फेस पे इसी तरह से रहने देंगे और फिर इसके बाद आप जो है नॉर्मल वाटर से अपने फेस को धो लेंगे। आपने कोई भी गर्म पानी या ठंडा बिल्कुल पानी यूज़ नहीं करना है, सिर्फ नॉर्मल वाटर से जो है अपने फेस को आपने धो लेना है। और धोने के बाद आप अपने फेस पे जो है मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर सकते हैं या तो सीरम अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सीरम अप्लाई करना चाहते हैं आप अपने फेस पे तो हाइलुरोनिक एसिड सीरम ही अप्लाई करें क्योंकि इस पील को अप्लाई करने के बाद जो है हमारी स्किन बहुत ड्राई हो जाती है। तो अगर आप हाइलुरोनिक एसिड का यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन पे मॉइस्चर बना रहेगा और आपकी स्किन स्किन जो है प्लम्प रहेगी। तो इस एक्सफोलिएशन पील को यूज़ करने के बाद, अच्छी तरह से धोने के बाद मैं अपने फेस पे अप्लाई करती हूँ सनस्क्रीन। तो यहाँ पे मैंने अप्लाई की है डर्माको की one percent hyaluronic sunscreen aqua gel. तो रात को भी मैं इस प्रोडक्ट के बाद जो है सनस्क्रीन का ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि इसमें है हाइलुरोनिक एसिड जो कि मेरे फेस को अच्छे से मॉइस्चर भी दे देता है और सनस्क्रीन का काम भी करता है। ये मेरे यूवी रेज से आपको स्किन को प्रोटेक्ट भी रखता है। चाहे दिन हो चाहे रात हो, मैं सनस्क्रीन का ही यूज़ करती हूँ। तो इस प्रोडक्ट को मैं वन मंथ से यूज़ कर रही हूँ। हफ्ते में एक बार मैं इस प्रोडक्ट को यूज़ करती हूँ। तो इससे मैंने देखा है कि मेरी स्किन पे जो एक्ने के स्कार्स थे वो कम हुए हैं, पिगमेंटेशन मेरी कम हुई है और काफ़ी ब्लैक हेड्स की मेरे को प्रॉब्लम थी वो भी काफ़ी रिड्यूस हुए हैं मेरे। तो अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम है तो इस प्रोडक्ट को डेफिनेटली यूज़ करके देखें। तो इस तरह से प्रॉपर तरीके से आप इस प्रोडक्ट को जो है अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं।
तो ये थी सारी जानकारी इस प्रोडक्ट के बारे में जो कि मैंने इस वीडियो में आपको दे दी है। तो होप करती हूँ कि आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा और अगर यूज़फुल रहा है तो मुझे कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें। तो फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।